Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक टोनर का रिव्यू शेयर करूंगी। This is from Good Vibes. Toner का रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो वीडियो है ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे एक व्यूअर्स, मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे कहा था कि मैं Rice Toner का, Good Vibes के Rice Toner का रिव्यू करूं। सो मैंने इस टोनर को परचेज किया है। परचेज करके टेन डेज कंटिन्यूसली इसे अप्लाई किया है एंड उसके बाद आज मैं आप लोगों के साथ इसका कंप्लीट रिव्यू शेयर करूंगी गाइस। सो चलिए ओके गाइस, तो सबसे पहले हम इस टोनर के पैकेजिंग के बारे में बात कर लेते हैं। सो Good Vibes के जो टोनर की पैकेजिंग आती है, सभी टोनर की इस तरीके से आती है। यहाँ ऊपर कैप होता है एंड बेस्ट पार्ट के एक स्प्रे बॉटल में आता है, तो फेस पर स्प्रे करने में काफ़ी आसानी रहती है। ब्राउन कलर का ये बॉटल है एंड प्लास्टिक कहेंगे इसे, काफ़ी बढ़िया प्लास्टिक है। सो एक ट्रेवल फ्रेंडली प्रोडक्ट है एंड ये Good Vibes का राइस ब्राइटनिंग टोनर है, यहाँ पर मेंशन किया गया है। एंड Good Vibes के टोनर में काफ़ी सारे वेरिएंट्स अवेलेबल है। सो ये जो है राइस वेरिएंट है एंड ये ऐसा क्लेम करती है कि ये हमारी स्किन को ब्राइटनिंग बनाती है। ओके, तो मैंने इसे टेन डेज ही यूज़ किया है, उससे ज़्यादा नहीं। एंड टेन डेज में ही मुझे uh, इसका रिजल्ट प्रॉपरली पता लग गया है कि कितना हद तक ये वर्क करता है। ओके, सो सबसे बेस्ट पार्ट के ये नो पैराबेंस है एंड नो अल्कोहल है। ठीक है, दो चीज़ें इसमें मुझे बहुत अच्छी लगी। एंड मुझे सबसे ज़्यादा इस टोनर में जो पसंद आया वो है इसकी फ्रेगरेंस। गाइस, इसकी फ्रेगरेंस बहुत बढ़िया है। ये एक Rice Toner है तो मुझे लगा राइस वाटर की जिस तरीके से फ्रेगरेंस आती है, स्मेल आती है, उस तरीके की होगी, बट नो, इसके अंदर से एक फ्लावर की, I think so इसकी जो फ्रेगरेंस अगर मैं प्रॉपर कहूँ तो जो लेवेंडर फ्लावर होता है, फ्लावर होता है, बिल्कुल उसकी तरह इसकी फ्रेगरेंस बहुत अच्छी है, रिफ्रेश कर देती है मूड को। एंड uh, इसे स्प्रे करने के बाद आपका जो फेस है, अगर डल एंड डलनेस आ गई है आपके फेस पर तो आपको फ्रेश कर देगी, रिफ्रेश कर देती है गाइस। एंड समर टाइम तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कर सकते हो। समर में बहुत ज़्यादा आ, मतलब गर्मी के वजह से हमारे फेस पर थकान आ जाती है, तो इससे आप अपने फेस को रिफ्रेश कर सकते हो। ठीक है, एंड नो मिनरल ऑयल है, नो सल्फेट है and no animal testing product है। बात ब्राइटनिंग की तो गाइज ये ब्राइटनेस प्रोवाइड नहीं करता, बट हाँ डल फेस पर ये एक हल्का सा ग्लो ज़रूर देता है। लाइक like, आपने नहाने के बाद टोनर कैसे अप्लाई करना है, तो नहाने के बाद या जब भी आपको आ, थकान सी महसूस हो, फेस डल लगने लगे, तब भी आप इसे स्प्रे कर लीजिए। दिन में आप इसे दो से तीन बार अप्लाई कर सकते हो या फिर रात को सोने से पहले। एंड डे टाइम अगर आप इसे अप्लाई करते हो तो इसे सूखने के बाद फिर आप अपना सनस्क्रीन, बॉडी मॉइस्चराइजर, मेकअप कुछ भी अप्लाई कर सकते हो इसके ऊपर। को सोने से पहले इसे अप्लाई करके आपका जो भी नाइट क्रीम है कुछ भी अप्लाई कर सकते हो। हाँ, मैंने ये नोटिस किया है कि इससे स्प्रे करने के बाद फेस पर ग्लो ज़रूर प्रोवाइड करता है। uh, मैं ऐसा नहीं करूँ कहूँगी कि आपका फेस जो है टैन हो गया है एंड वो उसको ब्राइट कर देता है, ऐसा कुछ नहीं है, बट हाँ रिफ्रेश ज़रूर करता है, चिपचिपापन बिल्कुल नहीं है, जल्दी से ड्राई हो जाता है एंड जिस वक्त अप्लाई करते हैं थोड़ी सी इरिटेशन लाइक बर्निंग टाइप होती है, लाइक जलन जिसे कहते हैं हल्की हल्की। अब या आप उसे मिंट टाइप, लाइक आप कोई मिंट प्रोडक्ट लगाते हो तो उसे ठंडक ठंडा ठंडा फील होता है या फिर हल्का सा जलता है, मैं इतना फील नहीं कर पाई। बट हाँ, इस इरिटेशन, इस बर्निंग के बाद मुझे किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं हुआ गाइस। हो सकता है इसे स्प्रे करने के बाद मुझे हुआ है, हो सकता है आपको ना भी हो, तो आप पैच टेस्ट ज़रूर कर लीजिए, बट किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं हुआ एंड चिपचिपा तो बिल्कुल भी नहीं है। लगाने के बाद जैसे ही ड्राई आउट होता है तो आपको लगेगा ही नहीं कि आपने कुछ अप्लाई किया है। एंड Good Vibes का टोनर मैं फर्स्ट टाइम यूज कर रही हूँ। ओके गाइस, तो अगर मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो ये टू हंड्रेड टेन रुपीज़ का है एंड ये आपको पर्पल डॉट कॉम पर, Amazon पर इजीली मिल जाएगा। पर्पल डॉट कॉम पर जैसे कि ये टू हंड्रेड टेन का है तो ये आपको one hundred ninety five something में मिल जाएगा। सो, मैंने एंड Amazon पर भी आपको उसी प्राइस में मिल जाएगा one ninety something on M R P तो नहीं। uh, मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि आप इसे पर्पल से बेटर Amazon से परचेज करें, क्योंकि uh, मैंने इसे Amazon से परचेज किया है, मुझे एक ही दिन में रिसीव हो चुका था ये toner. So very fast service and 120 ml इसकी क्वांटिटी है, क्वांटिटी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। बेस्ट पार्ट के ये एक स्प्रे बॉटल है एंड पर्सनली मुझे स्प्रे वाले टोनर बहुत अच्छे लगते हैं। इस तरीके से जस्ट ऐसे स्प्रे कर लिया तो आ, मतलब फेस रिफ्रेश हो जाता है। ओके, इसके पीछे इसके सारे इंग्रेडिएंट्स वगैरह सभी कुछ मेंशन किए गए हैं गाइस एंड इसमें मेंशन भी है कि ये suitable for all skin types है। मैं अपनी स्किन टाइप बता दूं, मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो ये मेरी स्किन को हाइड्रेट भी रखती है। सो, अभी आपको लगेगा कि ये ड्राई स्किन को हाइड्रेट रखती है तो ऑयली स्किन को हो सकता है थोड़ी चिपचिपी लगे, बट ऐसा कुछ नहीं है गाइज। एंड अभी मैंने इसको स्प्रे किया, बहुत ऑसम इसकी फ्रेग्रेंस है एंड लॉन्ग लास्टिंग है, लंबे समय तक स्टे भी करती है, मैक्स एक से दो घंटे तो आराम से स्टे कर जाती है।
And how to use इसे नॉर्मली हम टोनर का इस्तेमाल कर सकते हैं, करते हैं। फेस क्लीन होना चाहिए डायरेक्टली आप इसे नेक पर फेस पर अप्लाई कर लीजिए स्प्रे कर लीजिए एंड इसे हवा में सूखने दीजिए या फिर हाथों से डैप डैप करके भी आप इसे ट्राई कर सकते हो। जहाँ तक वो हवा में ही सूखने दीजिए अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एंड बी केयरफुल सो इसे अपनी आँखों से बचाए, बच्चों से दूर रखें एंड ऑल जो भी जनरल uh, बातें होती है वो सभी कुछ यहाँ पर मेंशन किया गया है। सो गाइज़ मैं इस Good Vibes के Rice Toner के लिए यही सजेस्ट करूँगी कि ये अगर आप इसे परचेज करना चाहते हो तो कर सकते हो। बट हाँ अगर आप ये सोचकर परचेज करना चाहते हो कि मैं इस टोनर को अप्लाई करने के बाद मेरी फे मेरी जो स्किन है ब्राइट हो जाएगी तो आप फिर इसे परचेज ना करें। बट हाँ अगर आप इसे as a toner like a toner हम क्यों इस्तेमाल करते हैं अपने ओपन पोर्स को क्लोज करने के लिए फेस को रिफ्रेश करने के लिए तो आप उस बेसिस पर आप इसे परचेज कर सकते हो। एंड राइस जो वाटर होता है राइस वाटर राइस का इस्तेमाल ओपन पोर्स के लिए काफ़ी बेस्ट माना जाता है गाइज सो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि अगर आप कोई अफोर्डेबल एंड अच्छा सा टोनर लेना चाहते हो तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कर सकते हो। अच्छा है, मैंने भी इसे यूज़ किया है। So guys I hope so कि आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहा हो। एंड आज के इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ सकते हो। मैं इस टोनर की जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। अगर वीडियो पसंद आया तो please like this video and subscribe to my channel. Thank you, bye, take care.